Hello friends, welcome to my YouTube channel. So friends, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं next chapter lesson 4। Lesson name है construction future of transmission line. इसका हिंदी नेम है संचरण लाइनों की संरचनात्मक विशेषताएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो मेन कंपोनेंट होते हैं overhead line के कौन-कौन से होते हैं। ओके, overhead line में किस-किस कंपोनेंट की आवश्यकता होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है हमारा लाइन कंडक्टर। इसमें हमारे लाइन कंडक्टर की आवश्यकता होती है। विद्युत सप्लाई, जो हमारा लाइन कंडक्टर क्या होता है, जो हमारा overhead line होती है उसमें जो ऊपर जो वायर बंधा होता है जिसमें होके हम सप्लाई प्रवाहित करते हैं उसे हम लाइन कंडक्टर बोलते हैं। ओके, देख लीजिए overhead line में, overhead line में प्रयुक्त धारावाही चालक को विद्युत शक्ति संचरण का कार्य करता है। जो क्या करता है, विद्युत शक्ति संचरण का कार्य करता है, उसे लाइन कंडक्टर कहते हैं। अब है लाइन सपोर्ट, इसे बोलते हैं हम लाइन आलंब। लाइन सपोर्ट क्या होता है, जो overhead line चालकों को क्षैतिज स्थिति में साधने वाले ऊर्ध्वाधर युक्ति को लाइन सपोर्ट कहते हैं। अब ये जो वायर होता है, हम वायर ऊपर ऐसे ही तो उड़ा, उड़ेगा नहीं हवा में, तो उसे भी हमें किसी भी की सहायता से साधना होगा, मतलब बांधना होगा किसी की सहायता से। उस युक्ति को हम क्या बोलते हैं, लाइन सपोर्ट। जैसे खंबा है, टावर, पोल, ये सब हमारे क्या होते हैं, लाइन सपोर्ट। देखिए जैसे पोल तथा टावर। अब आता है हमारा इंसुलेटर। इंसुलेटर क्या होता है, विद्युत रोधी पदार्थ, पोर्सलिन या कांच से निर्मित युक्ति जो overhead line के चालक को सपोर्ट से आउटलेट या अलग करती है, इंसुलेटर कहलाती है। अब जो हमारा जो वायर होता है और जो सपोर्ट होता है उसके बीच में क्या होता है, जो हम जिसकी सहायता से हम उसे बांधते हैं, कनेक्ट करते हैं, जिससे कि वो एक दूसरे से टच ना हो सके, उसे क्या होते हैं हम अचालक पदार्थ या इंसुलेटर। और ये हमारे पोर्सलिन के बने होते हैं, कांच से निर्मित होते हैं। ये हमारे किसके काम में आते हैं, जिससे कि एक दूसरे से जो वायर है वो टच ना हो जाए, इसके काम में आते हैं। अब है हमारा क्रॉस आर्म, जिसे हम बोलते हैं आड़ी भुजा। क्रॉस आर्म overhead line में, overhead line प्रणाली में सपोर्ट के साधने, सपोर्ट के साथ क्या होता है, ये जो क्रॉस आर्म होती है सपोर्ट के साथ कसी हुई होती है। सपोर्ट के साथ कसी गई वह क्षैतिज भुजा जिस पर इंसुलेटर कसा जाता है उसे क्रॉस आर्म बोलते हैं। अभी क्रॉस आर्म क्या होती है, जो आपने देखा होगा जो पोल लगे होते हैं, पोलों पर एक इस टाइप की ऐसे जो ये पोल है और यहाँ पर इस टाइप की क्या होती है, एक छड़ लगी हुई होती है, उस छड़ के ऊपर इंसुलेटर लगे होते हैं। जो इंसुलेटर लगे हुए होते हैं जिस छड़ के ऊपर, उसे हम बोलते हैं क्रॉस आर्म। वो होती है हमारी क्रॉस आर्म। ओके, नेक्स्ट देखते हैं ये क्या है, विदारिक क्रांतिक वोल्टता, मतलब डिस्ट्रीब्यूटिव क्रिटिकल वोल्टेज।
वह न्यूनतम वोल्टेज जिस पर चालक के सरफेस की आसपास आसपास की वायु आयनीकरण प्रारंभ होने लगता है, अर्थात कोरोना बनने लगता है, उसे हम क्या कहते हैं? डिस्ट्रीब्यूटिव क्रिटिकल वोल्टेज। जहाँ पर हमारा कोरोना जो होता है, ये कोरोना नहीं जो अभी चल रहा है, कोरोना एक प्रभाव होता है इलेक्ट्रिकल में, जो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक जो वायर लगे हुए होते हैं, वायर कसे हुए वहाँ पे एक प्रभाव उत्पन्न होता है, कोरोना प्रभाव, जिसे हम कोरोना प्रभाव बोलते हैं। ये जो कोरोना प्रभाव होता है, इस ये यही क्या कहलाता है, जहाँ पर हमारा कोरोना प्रभाव बनेगा उसे हम बोलेंगे डिस्ट्रीब्यूटिव क्रिटिकल वोल्टता, क्रिटिकल वोल्टता। ओके, इसे वोल्टेज किलो वोल्टेज में वीडी से व्यक्त करते हैं, इसे वीडी से व्यक्त करते हैं। और जो कोरोना प्रभाव है वो नेक्स्ट मैं वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगी क्या होता है, कैसे उत्पन्न होता है, ये सब मैं बताऊंगी। ओके, अब नेक्स्ट है हमारा विजुअल क्रिटिकल वोल्टेज, मतलब दृश्य क्रांतिक वोल्टता। वह न्यूनतम वोल्टता मतलब वह न्यूनतम वोल्टेज जिस पर कोरोना दिखाई देने लगता है। अब कोरोना के जो लक्षण होते हैं वो कभी-कभी कम भी होते हैं, कभी ज़्यादा भी होते हैं। तो जहाँ पर कोरोना प्रभाव जो है दिखाई देने लगता है वो क्या होता है, विजुअल क्रांतिक वोल्टता कहलाती है। इसे किलो वोल्ट से वीसी से व्यक्त करते हैं, इसे वीसी से व्यक्त करते हैं। अब आता है हमारा नेक्स्ट मफ या मफिंग। ये हमारे क्या होता है, ये मफ, मफ क्या होता है, जो सपोर्ट लगी हुई होती है, सपोर्ट को हम नीचे क्या करते हैं, नीचे, अ, सीमेंट कंक्रीट की सहायता से हम उसे साधते हैं। सपोर्ट को, जो सपोर्ट जो पोल होता है उसे हम साधते हैं, उसे बोलते हैं हम मफ। ओके, सपोर्ट के बेस पर चारों ओर लपेटा जाने वाला आवरण जो प्राय सीमेंट कंक्रीट का बना होता है, जो आधार से शीर्ष की ओर ढालू, ढालू होता है, मतलब कि एक ढालू आकृति में होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, मफ बोलते हैं, मफ कहलाता है। मफ के लपेटने की क्रिया को मफिंग कहते हैं। इसकी मफ के लपेटने की क्रिया को हम बोलते हैं मफिंग। मफ को सपोर्ट के आधार पर 20 सेंटीमीटर जमीन के अंदर, इसे क्या करते हैं, 20 सेंटीमीटर जमीन के अंदर, 20 सेंटीमीटर जमीन के बाहर रखा जाता है। ओके, यह सपोर्ट को जमीन से जकड़न प्रदान करती है। ये क्या करता है, जो सपोर्ट होता है हमारा, उस सपोर्ट को जकड़न प्रदान करेगा और उसकी सहायता से वो अच्छे से खड़ा रह सके और जो हमारा कंडक्टर होता है उसको अच्छे से साध सके, इसलिए हम इसे मफ का यूज़ करते हैं, मफिंग इस प्रक्रिया का यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड्स ये तो थे कुछ एलिमेंट्स जो हमारे यूज़ होते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye, take care guys.